हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका स्थिर वैद्युतिकी के Lesson2 की लेक्चर सीरीज में। आज हम बात करने वाले हैं लेक्चर नंबर 7 में, जिसमें आज हम पढ़ेंगे एक बहुत ही इंटरेस्टेड और इंपॉर्टेंट टॉपिक जो है समांतर प्लेट संधारित्र। आज हम जानेंगे समांतर प्लेट संधारित्र का व्यंजक किस प्रकार से निकाला जाता है। इससे पहले हमने आपको संधारित्र तथा किसी चालक की धारिता क्या होती है इसके बारे में हमने आपको एक्सप्लेन करके बताया है। तो यदि आपने अभी तक हमारे पिछले लेक्चर को नहीं देखा है तो प्लीज YouTube पर प्लेलिस्ट में जाकर के वहां पर इन लेक्चरों को पहले देखिए, और यदि इन लेक्चरों को आप क्लियर कर पाएंगे, वहां पर समझ पाएंगे, पढ़ पाएंगे, तभी हम इस समांतर प्लेट संधारित्र को एक आसान तरीके से ड्राइव कर पाएंगे। ठीक है दोस्तों, मैं हूं अभिषेक और आप देख रहे हैं हमारा YouTube channel Abhishek pathshala. जैसा कि आप जानते हैं कि आप हमारे साथ इस चैनल पर फिजिक्स के साथ मैथ की क्लास को भी एक आसान और लॉजिक तरीके से पढ़ते हैं। तो उसी क्लास में आज की इस फिजिक्स की क्लास में क्लियर करेंगे लेसन नंबर 2 में समांतर प्लेट संधारित्र का व्यंजक कैसे निकाला जाता है। ठीक है, व्यंजक कैसे निकालेंगे इसके लिए देखिए कुछ लिखा हुआ है। समान क्षेत्रफल की दो धातु की प्लेटें जब परस्पर अल्प दूरी पर स्थित हो, एक दूसरे से अल्प दूरी पर स्थित हो, तो ऐसी व्यवस्था समांतर प्लेट संधारित्र कहलाती है। इसे फिगर के माध्यम से कैसे ड्राइव करेंगे देख लेते हैं। मान लीजिए दो तुम्हारी प्लेटें हैं जो एक दूसरे के समांतर तथा d दूरी पर रखी हुई, ठीक है। इस प्लेट पर प्लस आवेश है और इस प्लेट पर माइनस आवेश है, ठीक है। जब इन प्लेटों को किसी बैटरी से जोड़ दिया जाता है तो इनमें आवेश का प्रवाह होने लगता है। जब इन प्लेटों को किसी बैटरी से जोड़ दिया जाता है तो इनमें आवेश प्रवाहित होने लगता है, ये बहने लगता है। अब यहां पर ध्यान देना है कि इसमें एक वैद्युत क्षेत्र उत्पन्न होगा जो होगा प्लस से माइनस की ओर। इसमें एक वैद्युत क्षेत्र उत्पन्न होगा जो होगा आपका प्लस से माइनस की ओर होगा इसका वैद्युत क्षेत्र, ठीक है। ये होगा प्लेटों के बीच का विद्युत क्षेत्र, ठीक है। यहां पर यदि हम पिछले लेक्चर में पढ़े हैं, क्या पढ़े हैं कि संधारित्र की जो धारिता होती है वो होती है C बराबर Q upon V, ठीक है। संधारित्र की जो धारिता होती है वो होती है यहां पर C बराबर Q upon V। तो अब यहां पर देखिए ध्यान देने वाली एक बात यह है, कि इन प्लेटों के बीच जो विद्युत क्षेत्र उत्पन्न हो रहा है, ठीक है, क्या ध्यान देने वाली बात है, इन प्लेटों के बीच जो विद्युत क्षेत्र आपका उत्पन्न हो रहा है वो है E बराबर सिग्मा अपॉन एप्सिलॉन not. ठीक है, देखिए ये डेरिवेशन हम आपको नेक्स्ट लेक्चर में क्लियर कराएंगे, आगे आने वाले इसी लेसन में आगे आने वाले पर हम इसको क्लियर कराएंगे। ठीक है, यहां पर इतना आपको याद रखना है कि इन दो समांतर प्लेटों के मध्य जो विद्युत क्षेत्र उत्पन्न हो रहा है वो विद्युत क्षेत्र है सिग्मा अपॉन एप्सिलॉन not. ठीक है, sigma upon epsilon naught. Sigma यहां पर जो है वो इन प्लेटों के बीच का पृष्ठीय आवेश घनत्व है। ठीक है, सिग्मा जो है आपका वो है पृष्ठीय आवेश घनत्व, और पृष्ठीय आवेश घनत्व जो सिग्मा की वैल्यू होती है वो होती है Q upon A। अर्थात इन प्लेटों पर जो विभव है, इन प्लेटों पर जो आवेश है, सॉरी जो आवेश है वो और ये प्लेटें जहां पर रखी हैं वो कितनी एरिया ले रही हैं, उस दोनों का अनुपात बनता है उसका पृष्ठीय आवेश घनत्व। ठीक बात है, सीधी सी बात है, आराम से समझो। ठीक है, आराम से बिल्कुल करो, कोई दिक्कत नहीं, बिल्कुल आराम आराम करिए। सिग्मा बराबर Q upon epsilon not यहां पर होगा। ये हमारा है आवेश का पृष्ठीय घनत्व, पृष्ठीय आवेश घनत्व। तो सिग्मा की वैल्यू को जब हम यहां पर रखेंगे Q upon A epsilon naught, तो ये हमारा होगा इन दोनों प्लेटों के बीच का विद्युत क्षेत्र। ठीक है, अब आपको हम रिमेंबर करा दें यहां पर एक बात बहुत ही ध्यान देने वाली ये है कि विद्युत क्षेत्र और विभवांतर का एक रिलेशन होता है आपस में, बहुत डीपली रिलेशन होता है, एक बहुत गहरा रिश्ता होता है, जिसको यहां पर हम बताने वाले हैं। तो बिल्कुल ध्यान से देखना है क्लास को, आराम से बिल्कुल देखना है। देखिए विद्युत क्षेत्र और विभवांतर का एक रिलेशन होता है, वो क्या होता है वो हम आपको बता रहे हैं यहाँ पर। ये एक इसका रिलेशन होता है, विद्युत क्षेत्र बराबर विभवांतर बटे दूरी। विद्युत क्षेत्र यहां पर होगा E, विभवांतर होगा V और दूरी जो होगी वो इन दोनों प्लेटों के बीच की होगी D। ठीक है, विद्युत क्षेत्र equal to V upon D होगा, जिसमें से हम V को ड्राइव कर सकते हैं। यहां पर V को ड्राइव कर लेंगे तो V equal to हो जाएगा E into D। ठीक है, ये हमारा एक छोटा सा फॉर्मूला निकल आएगा जिसके तौर पे हम समांतर प्लेट संधारित्र की धारिता का व्यंजक आसानी से निकाल सकते हैं। ठीक है, बात आई समझ में, आराम से समझो।
क्लियर कर लो, हम आपको इसको अभी फिर से क्लियर करा देंगे, कोई डाउट नहीं रहेगा, ठीक है। इस V की जो वैल्यू निकली है V बराबर ED, ठीक है। इस V बराबर ED में हम क्या करेंगे, E की वैल्यू को यहां पर हम पुट करेंगे। तो V बराबर ये होगा, E की वैल्यू को हम पुट करेंगे Q upon A epsilon naught, Q upon A epsilon naught into D। ये हो जाएगी हमारी V की वैल्यू, ठीक है, ये हो जाएगी आपकी V की वैल्यू। अब आपको पता है, देखिए वो लिखा हुआ है ऊपर, जरा ध्यान देते हैं कि लिखा है C बराबर Q upon V, ये होता है। हमने लॉजिक बता दिया है इसका, एक आराम से पिछले लेक्चर में जाकर आप वहां पे सर्च कर सकते हैं, जान सकते हैं, पढ़ सकते हैं बिल्कुल ही आसान तरीके से। C बराबर Q upon V कहां से आया है हमने आपको पिछले लेक्चर में बताया है, तो प्लीज आप वहां पे जाकर सर्च करिए प्लेलिस्ट में और उससे पढ़िए पहले, उसके बाद ये बहुत ही इजी हो जाएगा आपके लिए, ठीक है। चलिए अब बात करते हैं आगे की। C बराबर Q upon V formula होता है, इस फॉर्मूले में हमें इस V की वैल्यू को रखना है। चलिए रख देते हैं, C equal to Q upon V, V की वैल्यू है QD upon A epsilon naught, तो A epsilon not जो है वो फटाक से ऊपर पहुंच जाएगा स्टाइलस, ठीक है। Q Q आपका कैंसिल हो जाएगा, तो यहां पर हम बचा पाएंगे C equal to epsilon naught, ठीक है, A epsilon naught upon D। क्या बचेगा, A epsilon not ऊपर जाएगा अपॉन D होगा। ये तुम्हारा होगा समांतर पट्टिका संधारित्र का अभिष्ट व्यंजक। बात आई समझ में? यहां पर जो C है वो संधारित्र की धारिता है। अब आप क्वेश्चन कर रहे होंगे, थिंकिंग कर रहे होंगे कि संधारित्र क्या है, तो हमने यहां पे आपको बता दिया है कि आप चैनल में प्लेलिस्ट में जाकर के वहां पर सर्च कर सकते हैं, जान सकते हैं कि संधारित्र क्या है। ठीक बात है, ये होगी संधारित्र की धारिता। इसके बाद में हम ए की बात कर लेते हैं, तो ये हो जाएगा प्लेटों का क्षेत्रफल, ठीक है। और इसके बाद हम एप्सिलॉन not की बात कर लेते हैं, तो ये एप्सिलॉन not की बात हमने आपको फिजिक्स के पहले लेसन के पहले लेक्चर में बताया है, आपको ध्यान दीजिए, निर्वात की विद्युतशीलता, ठीक है। और जो डी है वो है प्लेटों के बीच की दूरी, ठीक है दोस्तों। तो ये रहा आपका समांतर पट्टिका संधारित्र का क्लियर व्यंजक, ठीक है। चलिए एक बार फिर से फटाफट हम इसको हाईलाइट कर लेते हैं। देखिए यहां पे क्या लिखा, समान क्षेत्रफल की धातु की दो प्लेटें जब परस्पर कुछ दूरी पर एक दूसरे के समांतर रखी जाती हैं तो ऐसी व्यवस्था समांतर पट्टिका संधारित्र या समांतर प्लेट संधारित्र कहलाती है। आई बात समझ में?
समझिए प्यार से, फिर से बता रहे हैं, समान क्षेत्रफल की जब दो प्लेटें एक दूसरे से कुछ अल्प दूरी पर समांतर रखी हों तो ऐसी व्यवस्था समांतर प्लेट संधारित्र कहलाती है। ठीक है, ये समांतर प्लेट संधारित्र है। इन दोनों प्लेटों पर विभव आवेश जो है वो एक पर प्लस है, दूसरे पर प्रेरण के कारण माइनस है। जब इन प्लेटों को किसी बैटरी से जोड़ दिया जाता है तो उसमें आवेश प्रवाहित होने लगता है। ये दोनों प्लेटें परस्पर एक दूसरे से डी दूरी पर रखी। आप चाहें इसका डेफिनेशन लिख सकते हैं, इसको क्लियर कर सकते हैं हिंदी में, अपने शब्दों में इसे क्लियर कर सकते हैं। ठीक है, अब यहां पर बात यह है कि यहां पर एक वैद्युत क्षेत्र जरूर उत्पन्न होगा। देखिए इसका जन्म, समांतर प्लेट संधारित्र का जन्म यहां से हो रहा है। कहां से? दोनों आवेशों के बीच में इलेक्ट्रिक फील्ड जरूर होगा, विद्युत क्षेत्र जरूर उत्पन्न होगा। किस तरह से होगा? प्लस से माइनस की ओर विद्युत क्षेत्र होगा। ठीक है, जो विद्युत क्षेत्र यहां पे उत्पन्न हो रहा है वो कितना होगा? वो उत्पन्न होगा E बराबर सिग्मा अपॉन एप्सिलॉन not. इतना विद्युत क्षेत्र आपका उत्पन्न होगा। ठीक बात है, सिग्मा अपॉन एप्सिलॉन not, ये एक ऐसी डेरिवेशन है जो आपको नेक्स्ट लेक्चर में मिलेगी बाबा, हमने बताया है आपको। ठीक है, आराम से समझो, इतना केवल आपको यहां पर लर्न करना है, बाकी कुछ नहीं लर्न करना, इतना ध्यान देना। यदि यहां पर हम इसमें मिस्टेक कर देंगे तो हम ये ड्राइव नहीं कर पाएंगे। ठीक है, अब सिग्मा बराबर होता है क्यू अपान ए। कैसे? सिग्मा है पृष्ठीय आवेश घनत्व, क्यू अपान ए कैसे होगा? देखिए आवेश और क्षेत्रफल का जो अनुपात होता है वो होता है पृष्ठीय आवेश घनत्व। आवेश ये वाला ले लें या ये वाला ले लें, आवेश ये जिस प्लेट पे लगा है और ये प्लेट जहां रखी है उसका एरिया, कितनी एरिया में रखी हुई है, इन दोनों का अनुपात बनाता है सिग्मा। तो सिग्मा की वैल्यू पुट की Q upon A into epsilon naught. E की वैल्यू निकल चुकी है। हम जानते हैं, क्या जानते हैं कि अब यहां पर एक बहुत ही लॉजिक बात ध्यान देनी है कि हमने आपको बताया कि विद्युत क्षेत्र और विभवांतर में एक रिलेशन होता है, एक ये रिश्ता होता है इन दोनों का, इन दोनों का एक ये रिश्ता होता है बच्चा ऐसे। ठीक है, ध्यान से समझो। विद्युत क्षेत्र ई विभवांतर V बटे दूरी इन दोनों प्लेटों के बीच की होगी, क्योंकि रिश्ता यहां पर इन दोनों के बीच तय किया जा रहा है, इसलिए इन दोनों के बीच की दूरी होगी। V को बाहर करेंगे, V equal to E into D होगा। ठीक है, अब हम जानते हैं समांतर प्लेट संधारित्र की धारिता का व्यंजक C बराबर Q upon V होता है। ठीक है, C बराबर Q upon V होता है। तो यहां पर हमने V की वैल्यू को निकाला है, V equal to E into D आ चुका है। क्लियर बात है। अब हमें V equal to ED में इस E की वैल्यू को पुट करना है। यहां पर V equal to E, E की वैल्यू को ये लगा दिया into D। We know that, हम जानते हैं C बराबर Q upon V होता है, C equal to Q और V की वैल्यू को हमने ये ड्राइव किया QD upon A epsilon naught. बात आई समझ में? Q Q cancel, A epsilon naught ऊपर जाएगा अपॉन D, ये हो जाएगा C equal to A epsilon naught upon D। बस यही तो व्यंजक है।
क्लियर बात है सभी को? क्लियर कर लीजिए। सी संधारित्र की धारिता, ए प्लेटों का क्षेत्रफल, एप्सिलॉन not निर्वात की विद्युतशीलता, डी प्लेटों के बीच की दूरी। क्लियर हुआ? ठीक है दोस्त, कैसी लगी हमारी क्लास हमें कमेंट करके जरूर बताइएगा। ठीक है, यदि मेरी मेहनत पसंद आ रही है, मेरे द्वारा बताया गया है डेरिवेशन आपके लिए क्लियर बैठ रहा है, तो प्लीज मेरे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब, शेयर कीजिए साथियों के साथ, ज्यादा से ज्यादा शेयर कीजिए, उनसे बताइए कि वो हमारे चैनल पर विजिट करके फिजिक्स और मैथ को अब इस लॉकडाउन में बहुत आसान तरीके से सॉल्व कर सकते हैं। ठीक है, जुड़े रहिए हमसे हमारे YouTube channel Abhishek pathshala पर और पाते रहिए लेसन बाय लेसन फिजिक्स में, एक्सरसाइज बाय एक्सरसाइज मैथ में, एक एक क्वेश्चनों का एक आसान तरीके से सोल्यूशन। ठीक है दोस्तों, फिर मिलते हैं आपको नेक्स्ट लेक्चर में कुछ इंपॉर्टेंट टॉपिक को लेकर। तब तक के लिए thanks.